Nesting of loops, जब एक लूप दूसरे लूप के इनसाइड में लिखा जाता है, जैसे इस तरीके के हमारी जब रिक्वायरमेंट होती है तो उसे हम nesting of loops बोलते हैं। इसमें हम क्या कर सकते हैं कि जैसे कोई पैटर्न हो गया, बहुत सारे, और सबसे ज़्यादा अगर हम कुछ एग्जाम्पल में करने वाले हैं तो वो इसी पैटर्न पे बहुत सारे एग्जाम्पल करने वाले हैं। अभी फ़िलहाल मैं बस समझा दे रहा हूँ कि ये कैसे वर्क करता है। तो उसके लिए अब क्या है कि यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे मैंने क्या लिखा, i is equal to one, i less than equal to five, i plus plus, and और फिर लूप के अंदर आया, फिर प्रिंट एफ, यहाँ पे slash n print f star, यहाँ पे ख़त्म। अब क्या है कि इसको ड्राई रन करते हैं। ड्राई रन में क्या होगा, यहाँ पे आई हमारा कितना है, यहाँ पे हम बाकी मैंने हैश इंक्लूड नहीं लिखा है, वो आप खुद से करोगे। तो यहाँ पे आई कितना है, वन है, और i less than equal to five, i plus plus. यहाँ पे मैं पहले क्या कर लेता हूँ, दो वेरिएबल लेता हूँ। तो फर्स्ट जो वेरिएबल है वो क्या है, आई, एंड सेकंड जो है जे। तो फर्स्ट में यहाँ पे जैसे कंट्रोल आया वन हो गया, यहाँ पे i less than यानी कि कंडीशन चेक करेगा, ट्रू है तो इसके अंदर आएगा। जैसे इसके अंदर आया, यहाँ पे क्या हो गया कि j is equal to one, यानी कि यहाँ पे क्या हो गया, j is equal to one. अब यहाँ पे क्या है कि j is equal to one, फिर यहाँ पे कंडीशन चेक करेगा j is less than equal to five, yes, फिर इसके अंदर आके क्या प्रिंट कर देगा, स्टार प्रिंट कर दिया। फिर यहाँ पे आएगा, जैसे कंट्रोल बाहर जाएगा एक बार जाके चेक करेगा, क्या चेक करेगा, j कितना हो गया, two, two is less than five, yes correct. फिर इसके अंदर आके फिर क्या प्रिंट करेगा, स्टार टू। फिर आएगा थ्री, फिर ये भी प्रिंट कर देगा। फिर यहाँ पे आया क्या किया, फोर, ये भी प्रिंट कर देगा। फिर यहाँ पे आएगा, फिर क्या प्रिंट करेगा, फाइव, ये भी प्रिंट कर दिया। फिर यहाँ पे आया आई जे कितना हो गया, सिक्स, जैसे सिक्स होगा फॉल्स होगा, यहाँ पे आएगा चेक किया कंडीशन फॉल्स, तो यहाँ से कंट्रोल जो है बाहर आएगा, और इसके बॉडी से जैसे बाहर आएगा इसको क्या मिलेगा, स्लैश एन यानी कि न्यू लाइन। तो न्यू लाइन यानी कि कंट्रोल हमारा यहाँ पे आ गया। जैसे यहाँ पे कंट्रोल आया, अब यहाँ पे ध्यान देना, ये आई कितना हो गया, two three four five six, finally ये सिक्स होके गया, तो मैं अपडेट करना भूल गया। अब यहाँ पे जैसे आएगा आई कितना था, वन था, तो फाइव टाइम्स चला <coughs> सॉरी। उसके बाद अब यहाँ पे आई क्या हो गया, टू हो गया। जैसे टू हुआ तो फिर अब ये कितने टाइम्स चलेगा, फाइव टाइम्स, एक दो तीन चार पाँच। हाँ यहाँ पे क्या है कि सिक्स तो था, लेकिन जैसे यहाँ पे आया फिर हम दोबारा से इसको वन कर दे रहे हैं, तो फिर ये चलेगा, फिर ये प्रिंट हो गया थ्री फोर फाइव, यहाँ पे थ्री फोर फाइव ये प्रिंट होगा और ये हमारा ये पैटर्न प्रिंट हो जाएगा।
उसी तरीके से अगर मैं यहाँ पे क्या कर दूँ, अगर यहाँ पे आई प्रिंट कर दूँ, डायरेक्ट आई नहीं, नहीं तो ये आई I print हो गया, यानी कि परसेंट डी और आई का वैल्यू प्रिंट कर दूँ, तो ये आई का वैल्यू यानी कि आई का अगर वैल्यू प्रिंट करूँ तो क्या होगा, यहाँ पे I one है और ये फाइव टाइम्स चल रहा है और प्रिंट कर रहा हूँ तो क्या होगा, वन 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 वन, फिर आई कितना होगा, टू होगा, तो two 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 two, three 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 three, four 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 four, then five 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 five. अगर यहाँ पे मैं ये मैंने आई प्रिंट किया, अगर ये स्टार प्रिंट किया, देखो आप बस यही लूप के थ्रू हम कितने पैटर्न प्रिंट कर सकते हैं। अगर यहाँ पे मैंने आई की जगह अगर जे प्रिंट कर दिया, अगर यहाँ पे मैंने जे प्रिंट कर दिया तो आई तो सेम रहेगा, लेकिन जे क्या हो रहा है, one two three four five चल रहा है और जे प्रिंट कर रहे हैं तो ये क्या प्रिंट करेगा, one two three four five, one two three four five, two three four five, one two three four five, one two three four five, तीन दो पाँच, तो ये फाइव टाइम्स ये प्रिंट कर देगा। उसी तरीके से यहाँ पे अगर हैश प्रिंट कर दो आप हैश प्रिंट कर देगा। ये तो हो गया हमारा, ये प्रिंट कर रहे हैं कि I j less than equal to five. अगर मैं इसको क्या कर दूँ, आई कर दूँ अगर यहाँ पे, तो ये क्या होगा, एक बार है तो एक ही बार चलेगा, दो बार है ये दूसरी लाइन है तो दो दो बार चलेगा, यहाँ तीन होगा तो ये तीन बार चलेगा। और अगर नहीं समझ में आ रहा तो ये जो फर्स्ट लाइन जो है ना, ये आप बस ध्यान में रखो, जो फर्स्ट लाइन ये एक बार एग्जीक्यूट होने के बाद इधर कितनी बार चल रहा है, ये जो इधर जे जाता है मतलब जो इनर वाला है वो इधर जाएगा और जो आउटर वाला है वो इधर जाएगा। यानी कि यहाँ पे फाइव है, अगर यहाँ पे फाइव कर दूँ तो ये फाइव लाइन्स इधर जाएगा और जे में अगर थ्री है तो ये इधर थ्री में जाएगा। अगर यहाँ पे फाइव हो और यहाँ पे थ्री हो तो ये क्या होगा, इधर वाला फाइव लाइन रहेगा, इधर चार ही लाइन मैंने प्रिंट किया था बाई मिस्टेक, यहाँ पे एक लाइन और होगा। तो यहाँ पे क्या है कि फाइव लाइन्स होगा, लेकिन इधर जे है तो ये जो दो लाइन ये नहीं प्रिंट होगा अगर जे में थ्री है। तो उसी तरीके से अगर यहाँ पे मैं क्या कर दूँ आई, यानी कि अगर ये आई अगर वन है तो जे भी हमारा वन हो, तो आई अगर टू है तो जे भी टू हो। अगर ये प्रिंट करना तो ये क्या प्रिंट करेगा, तो इसको बस थोड़े से एक बार और एक्सप्लेन कर देता हूँ। जैसे यहाँ पे क्या है कि for I is equal to one, I less than five, I plus plus and then for, यहाँ पे मैं ब्रेसेस यूज़ कर सकता हूँ, लेकिन क्यों नहीं यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि एक ही लाइन का है तो इसलिए यहाँ पे कोई ज़रूरी नहीं, लेकिन करना ज़्यादा बेटर होगा। आई और j less than equal to I and j plus plus, और यहाँ पे मैंने क्या किया, प्रिंट एफ, यहाँ पे परसेंट डी, यहाँ पे आई प्रिंट किया, यहाँ पे यहाँ पे फिर ये भी मैं क्लोज कर सकता हूँ लेकिन कंफ्यूजन हो जाए शायद, इसलिए मैं नहीं, यहाँ पे मैंने इंक्लूड कर दिया स्लैश एन। तो ये क्या होगा, यहाँ पे यहाँ पे क्या हुआ, जे हो गया, ये आई हो गया। यहाँ पे क्या हो गया, I one, यहाँ पे भी I one, condition true हुआ तो इसके अंदर आया जे कितना हो गया, वन हो गया। J less than equal to I, I कितना है वन, यस ट्रू है, तो फिर इसके अंदर आके क्या प्रिंट कर देगा, वन प्रिंट किया। फिर यहाँ पे आया, यहाँ पे जाके चेक किया वन, जे कितना है वन है, तो अब कितना होगा two, two is less than equal to I, नहीं फॉल्स हो गया। तो जैसे फॉल्स होगा कंट्रोल बाहर जाएगा, यानी कि कंट्रोल यहाँ पे आ जाएगा। और फिर अब जो कंट्रोल यहाँ पे जाके आई कितना हो गया, अब आई टू हो गया। तो जैसे यहाँ पे टू आया तो फिर यहाँ पे सपोज टू से कंपेयर होगा अभी जब तक लूप ख़त्म ना हो। तो यहाँ पे जे कितना है वन, जे कितना है वन हो जाएगा। और फिर J one is less than equal to two, yes, तो क्या प्रिंट कर दे आई, तो आई यहाँ पे प्रिंट कर देगा। फिर आई कितना हो जाएगा, यहाँ पे जे, जे कितना हो जाएगा, यहाँ पे टू हो गया, यहाँ पे two is less than equal to two, yes two, तो फिर क्या प्रिंट कर दे, आई ही प्रिंट करे, फिर यहाँ पे प्रिंट करेगा। फिर जे कितना हो गया थ्री, थ्री जैसे हुआ यहाँ पे टू था तो ये फॉल्स हो जाएगा, तो यहाँ से बाहर आएगा, कंट्रोल यहाँ पे आ गया। इसी तरीके से तीसरी बार क्या प्रिंट होगा, एक दो तीन, चौथी बार क्या होगा एक दो तीन एंड चार, और पांचवी बार क्या होगा वन। तो ये हमारा डायगोनली प्रिंट हो जाएगा। अगर यहाँ पे हम आई की जगह अगर जे प्रिंट कर दें, ये तो हमने आई प्रिंट किया, अगर जे प्रिंट कर दें तो ये क्या प्रिंट करेगा one one two one two three one two three four and then one two three four five. ये तो हमने फाइव लिया, आप यूजर से ले सकते हो कि यहाँ पे डायगोनली कितने चाहिए, हॉरिजॉन्टली कितने चाहिए, और जितना दे उसमें हम लूप में यहाँ पे बस सेट कर दो आप। तो अगर यूजर ने दस दिया तो दस ऐसे प्रिंट हो जाएगा स्टार, और इधर पाँच प्रिंट हो जाएगा, डायगोनली प्रिंट कर सकते हो। तो जैसे आप चाहते हो ये डबल जो Nesting loop के थ्रू हम कर सकते हो। वैसे भी इस पर हम इतने सारे एग्जाम्पल करेंगे कि खुद ही क्लियर हो जाएगा ये, इसमें ज़्यादा मतलब बहुत ईजी है होगा।